हालो हाई अभीवन मैं आपका कैप्टन अम्रीश कुमार अधाना एन इस कोईल पैट कोच तो दोस्तों सबसे पहले मैं आपका धन्यवेद देना चाहूंगा कि आपने मेरी वीडियो बहुत पसंद और लाइक किया है तेगल से मैं आपका अभी नंदन करता हूं और आपका ज जादे कुशन आये थे कि लोंग एंड मिडल डिस्टेंस के एथलीटों को क्या हाईलिटूट ट्रेनिंग करने चाहिए या नहीं करने चाहिए उसके बारे में जाना चाहते हैं तो यह सवाल बहुत अच्छा है क्योंकि आपका इंट्रेस्ट है परफोर्मेंस देना तो यह जरूरी भी है और मुझे खुशी होई कि आपने सवाल किया इस तरह के सवाल आप करते रहेंगे और मैं आपको जाब देता हमगा मुझे भी अच्छा लगएगा लेकि मेरा आप से निवेदर है कि इस वीडियो को लास तक देखें तब ही आपको इसका फायदा होगा अन्य आवज़ रकता है तो सेम सिच्वेशन है जब हम सी लेवल पर ट्रेनिंग करते हैं तो वहां हमारा सांस इतना नहीं चड़ता यानि के हम अगर इसको टेकनिकल वाड़ में कहें तो व्योटु मेक्स इंक्रीज करने के लिए हम हाईल्टिटूट ट्रेनिंग में आते हैं कि इससे आपके एच भी बढ़ जाता है जब एच भी बढ़ता है तो आर बीशी बढ़ जाती है जो आपको डिपेंड करते हैं परफॉर्मेंस में क्योंकि जब आपका हेमोगलोबिल यानि के एच भी अच्छा होगा तो आपका बिल सर्कॉलेक्शन फास्ट होगा और और आपका परफॉर्मेंस बहुत अच्छा आएगा जब आपका हेमोगलोबिन अच्छा होता है तो आपका परफॉर्मेंस बैस होता है आपने दिखा होगा जब हम सी लेविल पर होते हैं तो हमारा जो एच भी है वो मैक्समिल 14-15 रहता है तो उसमें इतना परफॉर्मेंस नह जब इस तरह का HB आपका होगा तो आपका performance best आएगा यह इसका main करण है HB increase जब आपका RBC increase हो जाते है रेड ब्रेड सेल और आपका HB increase हो जाता है तो इसलिए हम highly to turning में आते हैं और आपका यह performance बहुत बेस्ट और boosting का कारिय करता है जो C level पर नहीं होता जब हम यहां से C level पर कपड़ी सेनी के लिए आते हैं तो कई लगबग सांस हमें नहीं चड़ता है एक दो रावन में तो पता ही नहीं लगता कैसे गया हमारा तारिकित होता है हम 62 का रावन लगाएंगे और 60 61 का चला जाता है उसका कारण है यह high altitude training इसलिए आवसक है long and middle distance के लिए training करना high altitude training में अगर आप best performance चाहते हैं तो आप internet level पर कुछ करना चाहते हैं तो high altitude training पक्का ज़रूरी है cardiovascular system increase हो जाता है resting pulse rate आपकी कम हो जाती है इसके बाद हमारा anaerobic and aerobic capacity increase हो जाती है तो यह बहुत से ऐसे benefits हैं जो आपको performance में benefit होते हैं अब आता है विशे कितना करना चाहिए देखिए दोस्तों अगर हम expert के द्वारा जाएं तो expert यह बोलते हैं कि चार वीक की high altitude training काफी होती है लेकिन मेरा experience यह कहता है हमने 45 days Asian game से पहले मंजीज सिंग हमारे पास थे और जिंसन जोंसन भी हमारे साथ केम में थे तो हमने 45 days 2400 मीटर की height पर training की थी और उसका result आप ने देखा था Asian game में गोल्ड था वो भी 36 साल के बाद इंसन जोंसन गोल्ड और silver दो थे तो वो असर था view to max का क्योंकि आपकी view to max जो capacity थी respective system था oxygen intake capacity लेने की सारी increase हो चुकी थी इसलिए वो performance आप देख रहे थे finishing में भी हवा की तरह जा रहे थे क्योंकि वो capacity high altitude का ही असर था अब आते हैं height की बात तो height की जो expert का यह मानना है कि 1800 से और 2000 के बीच में best performance देते हैं लेकिन मेरा practical यह मानना है 1800 से 2200 और 2400 मीटर तक long and middle distance के लिए सबसे best height होती है training करने के लिए aerobic capacity increase करने के लिए और performance बढ़ाने के लिए RBC बढ़ाने के लिए यह सबसे अच्छी जिगया है और जब RBC यह सारा system आपका increase हो जाता तो आपको सीधी भासा में कहें तो आपको सांस चड़ना बंध हो जाता है क्योंकि बढ़ में oxygen लेनी की जो capacity intake capacity है वो बढ़ जाती है फिर आपको सांस नहीं चड़ता और जब आप plan में जाए कर completion लड़ते हैं तो completion आपको बहुत easy लगता है कई बार आप जैसे सोचते हैं कि best performance देते हैं आपको पता भी नहीं लगता तो वो है हायल्टी का benefit इसलिए हायल्टी बहुत ही जरूरी है और आपको करने ही चाहिए इसलिए हायल्टी टू ट्रेनिंग करने की आवाज रखता लोंग और मिडल सेंस को जरूरी होती है और लोर है 1200 मेटर की हाइट पर उसके बाद आप जाए 2400 मेटर हाइट पर उटी और फिर हम competition में जाते हैं तो आपका best performance अगर हम 4 साल continue up and down करके इस training को करें क्योंकि पहले हम competition के लिए वापस यहां training करें फिर competition के लिए जाएं कुछ दिन हुआ सी level पर रहें और फिर वापस सकते हैं हमारा चार साल का target अगर हो तो Olympic medal मैं नहीं लगा मुझे नहीं लगता कोई दूर है क्यों कि 4 साल continue training up and down medal आवश्च आ सकता है यह मेरा मानना है क्योंकि हम इस चीज का फायदा नहीं तो आते कितने लोग हाई altitude में training करते हैं बहुत कम अगर इस पर हमारा ध्यान दिय क्या जाए तो इंडिया में बहुत अच्छे चीजिगे हैं altitude training के लिए जैसा हमारी हमाचल में है हरसल या उसके बाद हम देखते हैं उटी में हैं Wellington में है Wellington की बेस जिगे अठारे सु मीटर में बहुत चांदार है synthetic truck है उटी में इसका हम फायदा उठा सकते हैं और यह सारे चीजी हमारे इंडिया में हैं लेकिन इनका हम फायदा नहीं उठाते हैं अगर हम फायदा उठाएं तो हम best performance इंडिया के लिए medal दे सकते हैं यह मेरा विश्वास कहता है और इसी का नितिज़ा है कि आप देख रह करती है जो ओलंपिक क्वालफाई किया अभी तक तो वह असर किसका है क्योंकि हम हायदी टूट में ही ट्रेनिंग कर दे थे और उसका यह असर है performance और आभी भी हम उसी जारी कर रहे हैं आसा करता हूं कि मेरी वीडियो आपको पसंद आई होगी आप इसको लाइक केजिए से बिदा लेता है जै हिंद जै वारत अगली ट्रेनिंग की वीडियो लेकर फिर मैं आऊँगा जै हिंद जै वारत